नैनिताल के रामनगर में नैशनल हाईवे 121 पर टैंपू और फोर्चुनर कार की आमने सामनी भिड़न्त हो गई जिसमें दो लोगों की मौत हो गई और चार लोग गंभी रूप से घायल हो गई जानकारी के मुताबिक टैंपू में 6 लोग सवार थे चिल्किया की समीप यह सड़क हादसा हुआ है बताया जा रहा है एक तेज रफ्तार से आती हुई फोर्चुनर कार ने ओटो में जोरदार टकर मार दी जिससे ओटो में सवार 6 लोगों में से 2 की मौके पर ही मौत हो गई जबकी चार लोग गंभी रूप से घायल हो गए जिन्हें ग्रामीनों की मदद से रामनगर सिकित सालिय लाया गया जिसमें से एक की हालत ना जुक होने पर उसको प्राथ्मिक उपचार के बाद हायर सेंटर रेफर कर दिया गया है वही कार्चालक घटनस्थल से प्रार हो हमारे पास चार लोग पहुँचे इसमें दो ग्रॉड डेट है जो बताए जा रहा है कि वो मिया वीवी थे उनको तो मित्री आये और एक छोटा बच्चा तीन साल का और एक और गंभीर हालत में पे वो आये थे उनका प्राइमरी उप्चार करके हम उनको आगे रिफर किया झाल झाल